Investment in securities market are subjected to market risk. Please read all the related document carefully before investing.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने चैनल TrendWalatech के एक नए वीडियो के अंदर। आज की वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं Option trading. अगर आप सभी लोग करते हैं, चाहे निफ्टी हो चाहे हो बैंक निफ्टी, तो उसके अंदर एक ही टाइम पे, सेम टाइम पे जब आप ऑर्डर लेते हैं तो Stop loss और Target एक साथ कैसे लगा सकते हैं, ठीक है। बाई भी हम लोग करेंगे, उस पर Target भी लगा देंगे उसी टाइम पे और Stop loss भी लगा देंगे, यानी सारा काम एक साथ कैसे कर सकते हैं, तो ये सीखने वाले हैं। तो अगर आपको ये नहीं पता है तो पूरी वीडियो को देखिएगा। Option trading अगर आप सीखना चाहते हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ज़्यादा बकवास नहीं करते हुए चलिए अपने टॉपिक पे आ जाते हैं, ठीक है। तो आज जिस ब्रोकर को हमने चुना है उसका नाम है अपस्टॉक। इसके अंदर फीचर है जीटीटी ऑर्डर का यहाँ पे, जिसकी वजह से हम यहाँ पे Stop loss Target को एक साथ लगा सकते हैं Option trading के अंदर भी। तो बहुत ही बढ़िया फीचर है यहाँ पे। अगर आपके पास इसका demat एंड ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसके अंदर demat एंड ट्रेडिंग अकाउंट बना सकते हैं और ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए हमने अपना अपस्टॉक का एप्लीकेशन ओपन कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ एप्लीकेशन ओपन करते ही यहाँ पे आप लोग इस तरह का इंटरफेस देख पाएंगे। निफ्टी और बैंक निफ्टी का लाइव प्राइस आप लोग अगर मार्केट ओपन होगा तो वो चीज़ देख पाएंगे। एक चीज़ याद रखिएगा, अगर आपने अपना F N O segment activate नहीं किया होगा ना तो आप लोग यहाँ पे ट्रेड नहीं कर पाओगे। ये तो आपको सभी को पता होगा, एफ एन ओ सेगमेंट हमारा एक्टिवेट होना ही चाहिए Option trading करने के लिए, क्योंकि हम यहाँ पे सीख रहे हैं कि दोनों हम Target और Stop loss एक साथ कैसे प्लेस कर देंगे ऑर्डर लेते टाइम ही। तो ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है आप लोगों के लिए कि आप लोग अपना F N O segment activate करने के बाद ही यहाँ पे ट्रेडिंग करने आइएगा, ठीक है। तो अब देखिए, अब आपके ऊपर है कि आपको किस में ट्रेड लेना है, निफ्टी में ट्रेड लेना है या फिर बैंक निफ्टी में ट्रेड लेना है, ठीक है। अगर आपको बैंक निफ्टी में ट्रेड लेना है तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे हम। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन है अपस्टॉक, क्योंकि यहाँ पे सारे चीज़ आपको एक ही जगह पे मिल जाती है। समरी अगर आपको देखना है तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ओपन कितने पे हुआ था बैंक निफ्टी हमारा, और प्रीवियस डे में कितने पे क्लोज किया था, आज के दिन का लो कितना है और आज के दिन का हाई कितना है, बावन वीक का हाई कितना है, बावन वीक का लो कितना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप देख पाएंगे। बगल में ही आप लोगों को ट्रेडिंग व्यू का फर्स्ट क्लास चार्ट मिल जाएगा, वर्ल्ड क्लास चार्ट मिल जाएगा। अगर आप चार्ट पे फिर ट्रेड लेते हैं तो ये भी बहुत ही बढ़िया आपके लिए फीचर है। आपको यहीं पे चार्ट भी देखने के लिए मिल जाएगा, चाहे बैंक निफ्टी हो, निफ्टी हो या फिर कोई पर्टिकुलर स्टॉक हो। इसके बाद ऑप्शन चेन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है Option trading के अंदर। अपस्टॉक का ना आप लोगों को ऑप्शन चेन बहुत बढ़िया लगेगा। देखिए यहाँ पे कॉल एंड पुट दोनों दिया गया है। कॉल पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों को कॉल का लेटेस्ट ट्रेडिंग प्राइस एक तरफ दिखाई देगा, स्ट्राइक एक तरफ दिखाई देगा, ओपन इंटरेस्ट एक तरफ दिखाई देगा, वो भी लाख के अंदर। एंड इसी तरह पुट भी आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। और अपस्टॉक आप लोगों को एक एक्स्ट्रा फीचर देता है जो किसी भी ब्रोकर में आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे रेडीमेड ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज, यहाँ पे देखिए बगल में दिखाई दे रहा है हमको स्ट्रेटजीज। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों को रेडीमेड स्ट्रेटजीज मिल जाएगा।
बस आपको क्या करना है, इतना सा तय करना है कि आज के दिन का जो मार्केट है वो आपको कैसा लग रहा है। अब आप अपना डाटा वगैरह देख लीजिएगा, वर्ल्ड मार्केट देख लीजिएगा, F I D I data देख लीजिएगा, चार्ट देख लीजिएगा, प्राइस एक्शन देख लीजिएगा, और बहुत सारी चीज़ें होती है देखने के लिए, डिफाइन करने के लिए कि मार्केट आज कैसा रहेगा। तो उस हिसाब से आप सभी लोग अगर लगता है आप लोगों को कि बुलिश मार्केट आज का रहेगा तो आप बुलिश पे क्लिक करेंगे ना, तो आप लोग को यहाँ पे देखिए रेडीमेड स्ट्रेटजी मिल जाएगी और यहाँ पे पहले से ही बताया जाएगा कि कितना आप लोगों का इस लॉट के अंदर नुकसान हो सकता है, कितना यहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। तो मैक्सिमम लॉस, मैक्सिमम आपका प्रॉफिट निर्धारित होता है, इसी वजह से ये बहुत बढ़िया होता है स्ट्रेटजी। आप लोगों को स्ट्रेटजी भी ट्राई करनी चाहिए यहाँ पे अपस्टॉक के अंदर। एंड इसी तरह से आप सभी लोग को लगता है कि मार्केट बियरिश है, वॉलेटाइल है, न्यूट्रल है, जिस हिसाब से आपको लगता है उस हिसाब से यहाँ पे आप लोग स्ट्रेटजी ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये तो स्ट्रेटजी की बात हो गई, हमने बात करना था कि Stop loss Target ek sath kaise lagaye. तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन चेन पे जब आप क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ से आप लोगों को सेलेक्ट करना होता है कि आपको कॉल लेना है या पुट लेना है। मेरे को लगता है मार्केट और ऊपर जाएगा तो मैं यहाँ पे कॉल लूँगा। कॉल में चलिए यहाँ पे देख लीजिए आप लोगों को इकतालीस हज़ार छः सौ का जो आपको कॉल दिखाई दे रहा है वो एक सौ अट्ठासी रुपये का भी दिखाई दे रहा है। इसी पे मैं क्लिक करता हूँ एंड देखिए बाई के ऊपर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। बाई के ऊपर क्लिक करेंगे हम तो यहाँ पे क्लिक करते ही सबसे पहले यहाँ पे रेगुलर ऑर्डर खुलेगा, जिसमें आप लोग देखिए डिलीवरी, इंटरडे आपको ये सब दिखाई दे रहा है, ये सब चीज़ें। तो यहाँ से अगर आप बाई करते हैं एक क्वांटिटी, दो क्वांटिटी, जितनी भी क्वांटिटी चाहे बाई करते हैं ना, तो यहाँ पे आप लोग सिर्फ बाई कर पाएंगे। Stop loss Target आप लोगों को बाद में लगाने के लिए आएगा। देखिए बगल में ही आपको दिखाई दे रहा है जी टी टी ऑर्डर, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए जी टी टी ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद ही हम यहाँ पे Stop loss Target ek sath लगा सकते हैं, क्योंकि जी टी टी ऑर्डर हमें ये फैसिलिटी देता है। तो यहाँ पे देख लीजिए हम आप फिर से क्लिक करते हैं बाई पे और जी टी टी ऑर्डर पे जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्वांटिटी के अंदर आप लोगों को पता है कि एक लॉट के अंदर 25 क्वांटिटी होती है बैंक निफ्टी में। जितनी भी क्वांटिटी आपको लेनी है क्वांटिटी के अंदर डाल दीजिएगा क्वांटिटी। एंड इसके बाद आप लोगों को बाई करना है या फिर सेल करना है वो आप तय कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग ऑप्शन के अंदर बाई भी कर सकते हैं, सेल भी कर सकते हैं। ऑप्शन बाइंग में पैसा कम लगता है एंड ऑप्शन सेलिंग में पैसा ज़्यादा लगता है, इसीलिए हम लोग रिटेलर लोग ऑप्शन बाई ही बेसिकली करते हैं। तो बाई पे ही क्लिक करने दीजिएगा इसको। एंड इसके बाद नीचे चले आइएगा, यहाँ पे देखिए आप लोगों को place order if price is below जहाँ पे दिया गया है, इसके नीचे देखिए आप लोगों को प्राइस डालना होता है कि आप कितने पे ये बाई करना चाहते हैं। तो अभी देखिए चौरानवे रुपये चल रहा है, एक सौ चौरानवे रुपये। मैं चाहता हूँ ये मैं एक सौ अस्सी रुपये में बाई करूँ। जब ये एक सौ अस्सी रुपये आए तो मैं इसको बाई करूँ, तो लगभग छः साढ़े छः परसेंट नीचे आ जाए तब मैं इसको बाई करूँ, ठीक है। एंड इसके बाद नीचे देखिए आप लोगों को यहाँ पे Stop loss का भी ऑप्शन आ रहा है, क्योंकि 180 पे हम बाई कर रहे हैं तो Stop loss वाले सेक्शन में हम यहाँ पे डाल देते हैं दस रुपये नीचे का Stop loss लगा देते हैं एक सौ सत्तर रुपये का। लगभग देखिए यहाँ पे five point five six percent का यहाँ पे Stop loss हम लगा रहे हैं। अब क्योंकि हमने दस रुपये का Stop loss लगाया है तो लगभग बीस रुपये का Target भी हम लगाते हैं। एक सौ अस्सी रुपये में हमने यहाँ पे इसको ख़रीदा है तो हम इसको दो सौ रुपये में सेल करेंगे। Target हम लगा देते हैं दो सौ रुपया।
और लगभग ये हमारे बाई प्राइस से ग्यारह दशमलव एक एक परसेंट का अप जब आ जाएगा मार्केट में तब ये हमारा सेल होगा, उतना हमारा यहाँ पे Target हो जाता है, ठीक है। तो देखिए अभी मार्केट उतना जा भी चुका है हमारा ऊपर लगभग। तो हम अगर हम इस पर क्लिक करते हैं बाई के लिए तो ये ऑर्डर हमारा प्लेस हो जाएगा। चलिए यहाँ पे स्वाइप टू बाई पे हम इसको सरका देते हैं और जैसे हम इसको सरकाते हैं वैसे ही ये देखिए हमारे ऑर्डर सेक्शन में चला जाता है। ऑर्डर सेक्शन के अंदर जीटीटी वाले ऑर्डर में जाता है, ये हमारे रेगुलर में नहीं आता, जीटीटी में जाता है। देखिए हमने ऑर्डर प्लेस कर दिया एक सौ अस्सी रुपये पे ये अपना एक क्वांटिटी जो है, और उसके बाद Stop loss एक सौ सत्तर पे लगाया है, Target हमारा दो सौ पे लगाया है। अब ये सब इनएक्टिव है। अब जैसे ही हमारा प्राइस गिरते गिरते एक सौ अस्सी पे आएगा वैसे ही ये बाई हो जाएगा और बाई होने के साथ साथ दो ऑर्डर हमारे खटाक से सिस्टम के अंदर और लग जाएंगे, एक Stop loss का, दूसरा हमारा Target का, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा फ़ायदा होता है जीटीटी का, एक साथ हमारा Stop loss भी लग जाता है और Target भी लग जाता है। अभी वीडियो छोड़ के मत जाइएगा, अभी बहुत चीज़ें सीखनी है। तो Stop loss Target का हमारा ऑर्डर तो लग जाएगा जैसे एक सौ अस्सी रुपये पे आएगा, लेकिन इनमें से कोई एक ऑर्डर तो हमारा जो है सक्सेस होगा ही, या तो Stop loss पे मार्केट चला जाए और गिरते गिरते तो हमारा नुकसान से हम ज़्यादा बच जाएंगे और हमारा जो ऑर्डर है वो हमारा सक्सेसफुल हो जाएगा Stop loss के अंदर। लेकिन Target वाला ऑर्डर हमारा पड़ा रहेगा तो उसको जाके आप लोगों को ऑर्डर के अंदर यहाँ पे आना है और कैंसिल कर देना है। या तो इसका उल्टा हो जाए कि हमारा Target लग जाए दो सौ रुपये वाला और Stop loss बचा रहे तो Stop loss को आके कैंसिल कर दीजिएगा, ठीक है। तो यही फ़ायदा होता है हमारा एक साथ Target और Stop loss लगाने में, बार बार की झंझट हमारी ख़त्म हो जाती है और हम निर्धारित कर लेते हैं कितना परसेंट हमको लॉस लेना है मार्केट के अंदर, कितना परसेंट का हमको चाहिए यहाँ पे प्रॉफिट। तो इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा। और अपस्टॉक का एप्लीकेशन आपके पास नहीं है demat अकाउंट तो इसको भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। चैनल पे बने रहिएगा, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी Option trading से रिलेटेड। तो मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर, तब तक के लिए नमस्कार।